कि वेल्कम एविवान आयम राहूल प्वदार वेल्कम इंट्रे की बिजनस विदार पी दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि सीवेसी ने जो है क्लास 12 के बिजनस स्टड़ी की टोपिक्स में क्या क्या चीज गिट किये हैं मार्च एजम 2020 के लिए चलिए हम स्टार्टिंग क चलिए नेक्स्ट आता है इनला क्कोंसेप्स का पैनला कॉंसेप्ट है कॉंसेट मंसेट असको भी हटा दिया है उमारा मनेगी ओमकेटन आ डिवल्क्रींड वद बेटर्मनान कटक्रों गेंडिये मार्केट लां डार्टे करेंध चार्डट इसको भी अटा दिया है हमारे नेक्स्ट वर में तो बिगाता है रोल पब्लिक रिलेशन जो हमारे जो है डिफकल्ट नहीं तुरह डिफ्रेंट आने वाला है मतलब हाड वर्क नहीं smart वा करने की यहां पर जरूरत है कहने मतलब एक इक topic एक चेप्टर का आपको concept किलर होना बहुत जरूरी है अगर वेनल वेस्ट को सदम आएंगे तो आपको concept किलर होना बहुत जरूरी है चलिए हम बात करेंगे के कि के त्रोस में क्या क्या चेंजिस आया है कौन को सब इ 34 कोशन होंगे जैसे 20 कोशन आपके जो है mcq objective टाइप में इस बार जो है value based कोशन भी one marks में कहरी हो सकते हैं आगे आपके पास कोशन आएंगे three three marks के और three question आएंगे four marks के और three question आएंगे five marks के और 3 question आएंगे 6 months के, total 34 question कह रही होंगे, और आगे है internal choice, internal choice यारी किस-किस question आपको choice मिल सकता है, जैसे जो objective type question नहीं को कुछ भी choice नहीं मिलेगा, लेकिन जो 3 marks वाले question है, उसमें आपको 1 choice मिलेगा, जो 4 marks वाले question है, उसमें आपको 1 choice मिलेगा, जो 5 marks वाले question आपको दो choice मिलेंगे जो 6 marks वाले question आप उसमें दो choice मिलेंगे total 34 question होंगे मतलब कहने का मतलब जितने भी concept है business study के आपको पुड़ा clear होने चाहिए तब आप अच्छे से और ध्यान से कर पाएंगे आसा करता हूं आपको जो समझाया वो समझ में आया होगा वीडियो को लाइक कर दे और सब्सक्राइब करना ना भूले और दोस्तों साब भी सेर करें धन्यवाद